दोस्तों GDS यानी ग्रामीण डाक सेवा पोस्ट का नोटिफिकेशन फिर से आया है। देखिए टोटल 12,828 पोस्ट है। अगर आप लोगों में से कोई भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो 22/5/2023 से इसका ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है, आप लोग जाके अप्लाई कर सकते हैं। देखिए 11/6/2023 को इसका लास्ट डेट है। अब देखिए यहाँ on reserve OBC EWS male category के स्टूडेंट्स के लिए 100 रुपया ऑनलाइन चार्जेस है। देखिए दोस्तों यहाँ नीचे बताया है ST SC PWD female candidate के लिए नील है, यानी फीस नहीं लगेगा। और कैंडिडेट का जो चार्जेस है वो क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग के थ्रू ही वो पे कर सकते हैं। देखिए यहाँ 22/5/2023 से ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है और उसका जो लास्ट डेट है वो है 11/6/2023। और देखिए यहाँ नीचे date for edit application form 12/6/2023 to 14/6/2023, यानी एप्लीकेंट अगर चाहे तो अपने एप्लीकेशन फॉर्म को 12 से लेकर 14 तारीख के अंदर एडिट करके फिर से रीसबमिट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ कैंडिडेट का जो मिनिमम एज लिमिट 18 से कम नहीं होना चाहिए और उसका जो मैक्सिमम एज 40 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए एंड क्वालिफिकेशन में 10th पास होना चाहिए। अब यहाँ देखिए स्टेट वाइज वैकेंसी डिटेल्स दिया है, कौन सा स्टेट में कितना वैकेंसी है, आप चाहे तो इसको देख सकते हैं। देखिए सारे स्टेट का यहाँ वैकेंसी डिटेल्स है, कौन सा स्टेट में कितना वैकेंसी है, सारे के सारे यहाँ है। मैं इस PDF का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ दोस्तों, आप जाके वहाँ से डाउनलोड करके देख भी सकते हैं। अब रही एग्ज़ाम, आप सब जानते हैं कि इस पोस्ट में कोई एग्ज़ाम देने की ज़रूरत नहीं है, आपके सर्टिफिकेट बेसिस से ही सिलेक्ट किया जाता है। दोस्तों जब आप इस पोस्ट में सेलेक्ट हो जाओगे, इन दो कैटेगरी पोस्ट में से ही किसी एक पोस्ट में आपको सेलेक्ट किया जाएगा, आपकी सर्टिफिकेट के अनुसार आपको सिलेक्ट किया जाएगा। जैसे कि BPM यानी ब्रांच पोस्ट मास्टर, और उसका जो सैलरी होगा दोस्तों 12,000 से 29,380 तक। और दूसरा ABPM यानी असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर, अगर आप इस पोस्ट में सेलेक्ट हो जाओगे तो दोस्तों आपका सैलरी होगा 10,000 से लेकर 24,470 तक। देखिए पहले बताया था एज लिमिट, फिर से बता देता हूँ। अगर कैंडिडेट का एज लिमिट 18 से कम नहीं होना चाहिए और मैक्सिमम एज लिमिट 40 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए relaxation in upper age limit, बिल्कुल पहले की तरह ही दोस्तों, अगर कोई कैंडिडेट ST SC है और उसका एज जो है 40 से ज़्यादा है तो उसका एज रिलैक्सेशन होगा 5 ईयर्स, यानी 40 या 5 45 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। बिल्कुल इसी तरह अगर कोई कैंडिडेट OBC category का है तो उसका एज रिलैक्सेशन ईयर होगा 3 ईयर। इकोनॉमी वर्कर सेक्शन का कोई एज रिलैक्सेशन नहीं है। बिल्कुल इसी तरह डिजेबिलिटी प्लस OBC candidate के लिए 13 ईयर्स का एज रिलैक्सेशन है and disability plus ST SC candidate के लिए 15 ईयर्स का एज रिलैक्सेशन है।
दोस्तों, इस PDF को अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूं, आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। बस छोटा सा इन्फॉर्मेशन था दोस्तों, फिर मिलेंगे आगे।